सालों से सड़क पर भीख मांगकर गुजर बसर करने वाला निकला पुलिस का लापता थानेदार। मामला ग्वालियर ज़िले का है। यहाँ पर उपचुनाव के रिज़ल्ट के बाद विजय जुलूस की ड्यूटी कर रहे दो डीएसपी रत्नेश सिंह तोमर और विजय भदौरिया को बंधन वाटिका की फुटपाथ पर ठंड में ठिठुरता हुआ एक व्यक्ति नज़र आया। वे दोनों उस व्यक्ति के पास पहुँचे। डीएसपी रत्नेश सिंह तोमर ने उसे पहनने के लिए जूते दिए तो डीएसपी विजय भदौरिया ने पहनने के लिए जैकेट। इसके बाद दोनों अफसर लौटकर जाने लगे। तभी ठंड में ठिठुरते हुए व्यक्ति ने डीएसपी विजय भदौरिया का नाम पुकारा तो दोनों अफसर आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने उसके पास जाकर पूछा कि तुम विजय भदौरिया को कैसे जानते हो? तो उसने कहा, मेरा नाम मनीष मिश्रा है। इसके बाद पूरे माजरे का खुलासा हुआ। भिखारी के रूप में जीवन जी रहा यह व्यक्ति थानेदार मनीष मिश्रा है, जो डीएसपी विजय भदौरिया का बैचमेट है। इसके बाद दोनों अफसर अपने बैचमेट को साथ ले जाने लगे, लेकिन मनीष राज़ी नहीं हुआ। इसके बाद अफसरों ने एक समाज सेवी संस्था को फ़ोन कर सूचना दी। वहाँ के लोग आए। उन्होंने मनीष को अपने साथ आश्रम ले जाना चाहा और वे उसे आश्रम ले गए। यह मनीष मिश्रा 1999 बेच का अचूक निशानेबाज थानेदार है। इन्होंने 2005 तक नौकरी भी की। आखिरी पोस्टिंग दतिया में थी। यहाँ पर वे अपना मानसिक संतुलन खो बैठे। शुरुआत के पाँच सालों तक घर पर ही इलाज हुआ। इसके बाद परिवार वालों ने उन्हें एक हॉस्पिटल में एडमिट कराया। यहाँ से वे भाग गए। इसके बाद परिवार को वे कभी भी नहीं मिले। मनीष मिश्रा के एक भाई भी टीआई हैं और चाचा एडिशनल एसपी रहे हैं। चचेरी बहन भारतीय दूतावास में पोस्टेड हैं। मिश्रा की पत्नी न्यायिक सेवा में बड़े पद पर पदस्थ हैं, लेकिन मिश्रा का उनसे तलाक हो चुका है। मिश्रा फ़िलहाल अब आश्रम में सुरक्षित हैं। Bureau report Xpose Today Gwalior.